हेलो गाइज आप सभी का स्वागत है हमार यूट्यूब चानल पर मैं हूँ इंबसात है मज और हम लोग पढ़ रहे हैं ब्यार इस ठीटी के लिए तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हम लोग पढ़ने वाले हैं अपका डिजितल इलेक्ट्रोनिस का पार्ट तू अगर आ क्या है टू एस कंपल मेंट ओफ 11 001011 अगर इसका आप ऄ 501 कंपल में निकालेंगो का यमें के अप्षन नम्ब्ाट 501 010 11 1011 और अप्षन अबर किसी-गर निकाल hai noBo ap अब प्लज निजाएगा तो फंट निजकालनेगा और थो फैर छैंज करेंगे तो फिर में जूदिसें को से सब्सके Ob Morm गॉसको में वाल सब्सक्राइब करेंगे जूरोगे जीरोगेगा इसमy गार योस्तक्त फिलत करेंगे तो फ्लसफ नाप छिए आजेपा तो इसको हो जाएगा आपका option number C, अब लेखते हम लें 32 number, if the number of bits in the sum exceed the sum of bits in the each added number, it is resulting, और कहरा आपको इसमे, if number of bits in the sum exceed, और आपको इस number of bits है, वो 4 है, ठीक है, लिगन आपको इसम करके, जो value आपको 5 है, तो उस case में हमनों उसका कहेंगे, option number A, successor, option number B, overfollow, option number C, underfollow, option number D, predecessors, इसका आपको जाएगा overfollow, अगर आप मान लेजिए, आप दो number कर सम कर रहे है, आपका decimal, आपका binary sum कर रहे है, और दोनों में आपका चार्चार आपका bit है, लेकिन आप सम करने एक बात, आप bit पांचा गया, तो एक bit उ कहेंगे, वो overfollow हो गया, आपका इसपेश चार का था, लेकिन पांच आगया, अब देखते हमलो question number, जेखते हैं, त्यत्य जेखते हमलो, the one, one is complement required, आपका one is complement में क्या required होता है, option number A, one operation, option number B, two operation, option number C, three operation, option number D, combined operation, जेखिए, one is complement में आप से एक operation को perform करते हैं, अगर आपका bit one है, तो उसको जिरो करते हैं, और जेखते हमलो, तो one करते हैं, इसलिए जो हो जाएगा, आपको one operation हो जाएगा, इसमें एक operation perform हो जाएगा, इसमें आपका a step हो जाएगा, अब देखते हमलो question number 34, जेखते हमलो, यह क्या कहते हैं आपका, binary code decimal is a combination of, आपको जो bcd code होता है, bcd binary code decimal, यह आपका कितने bit का combination है, option number a, 2 binary digit, option number b, 3 binary digit, option number c, 4 binary digit, option number d, 5 binary digit, आपको bcd code में वो अपना 4 bit लेता है, इसका हो जाएगा, आपको option number c, 4 binary digit, आप जेखते हमलो question number 35, आप जेखते हमलो question number 35, when numbers, letters or word, are represented by a special group of symbol, this process is called, मतलब कि अगर आपको इन रुएके हैं, फ़ो अठीक हैं, क्यालिवार हाग, और रुजदे आपको जए हैं, वो है letter but एक खम जाए है in letter, ता ममें से सक्वाद को बहुं आपको जाएट अपने सबना इतरा है उसको किसे खोरrum सेंप एम संबाले स्पनोरamar सींप में क्या करत A equal to a plus B into B plus C into C plus A यहां पका expression दिया हुए तो कुछ हम कहा हुए expression इसे विज एक्सप्रेशन के लिए option numeर A, end operation option numeर B, pass operation option numeर C, swap operation option numeर C, D, end operation आपका pass और swap क्या होता है आपका pass होता है Product of sum और आपका swap होता है some of product. तो यह क्या है, यह पोट्ट अफसॉन है सम और Mini term, जो Game Assgangen जो क250 पॉस्ट यक्त करते हैं तो हम लोग दो हम लोग तो हम लोग निकल फॉर्म के ही छी आप वह अब डेकते हमें घैनड किकर अब साथ हुए मेस्द अबस्ट्ट organized as a matrix of square आपको जो की में होता है वो आपको abstract form होता है किस स्रीज का abstract form होता है वो option number a wind diagram का option number b cycle diagram का option number c block diagram का जाफिर option number d triangular diagram का आपको जो की में बनाते हैं ना वो बनाते हैं with the help of wind diagram अगर wind diagram जो रहेगा तब भी उसका abstract form निकालके हम लोग बना सकते हैं के मैप ठीक है इसके होगे आपको एपको एब देखता हम धने question number देखते हैं चाटने देखते हैं आपको देखते हैं देखते हैं लोग there are dash cells in a four variable के मैप अगर आप पर फोर वारेबल के मैप तो इसके अंदर number of cell कितना रहेगा अपाशन नम्र 10 ऐसी अठाण डिया अप जाएगाअ एक वाराबल के मह संच आपको एक इंपूट वण लेकिए आपका इस दोनों में से कोई एक इंपूट वन है तो किस केस में होता है कि अगर दोनों में से एक वन आपको यह वनि आएगा option number a and gate के अंदर, option number b not gate में, option number c nand gate, option number d or gate, देखिए, आपको जो होता है na or gate, वो होता आपका a plus भी होता है, और आपको हम लोग, हम लोग plus करते हैं, मतलब अगर दोनों में, एक भी आपको one रहेगा, तो आपको one ही आएगा, यह आपको जारकना है, ठीक है, अब देखते हम question number 41, what is the minimum number of two input nand gate, used to perform the function of two input or gate, इसमें कहदा आपको, कितना कम से कम number of चाहिए, दो nand gate चाहिए, ताकि उसके help से आप, दो input or gate बना सकते हैं, option number a, one, option number b, two, option number c, three, option number d, four, आपको कम से कम चाहिए, तीन or gate चाहिए आपको, ताकि आप बना सकते हैं, अब देखते हम लो, question number 42, odd priority of what can be conveniently tested by, आपको चेक करते हैं, यह हम लोग किसके help से चेक करते हैं, कि आपका odd priority है, आपका event priority है, option number a, odd gate, option number b, and gate, option number c, nine gate, या option number d, आपका जार gate, तो हम लोग जार gate की help से हम लोग चेक कर सकते हैं, कि आपको जो input जा आपका odd priority में, या फिर आपका input priority में, अब दखते हम लोग कोशन नमड़ा है, उसका 43, देखते हैं, आपको जो होता है, SSI, इसका full form क्या होता है, option number a, small scale integration, option number b, short scale integration, option number c, small set integration, या option number d, short set integration, इसका आपको होता है, small scale integration, आपको इसका full form एक्जाम में बहुत कुह आता है, आप अब देखते हम लोग question number 44, integrated circuit are classified, आपका जो IC होता है, हम लोग उस IC को किस तरह classify कर सकते हैं, option number d, large, small and medium, option number b, very large, small and linear, option number c, linear and digital, option number d, non linear and digital, हम लोग IC को दो हिस्सें बढ़ सकते हैं, एक कर नाम लाता है, linear IC, और एक कर नाम लाता है, आपका digital IC, इसका होता होता है, option number c, आपक large, small, medium, यह आपका IC को होता है, size, IC को property नहीं होता है, linear property, और digital property होता है, यह आपका, यह आपका होता है, बस size होता है, ठीक है, अब देखते हम question number 45, the full form of DIP is, आपका DIP को full form क्या होता है, option number a, dual in long package, option number b, dual in line package, option number c, double integrated package, option number d, double in line package, इसका आपको होता है, dual in line package, आपको यह रखना है, DIP को होता है, dual in line package, अब देखते हम लोगा question number 46, LCC refers to, आपको जो LCC होता है, इसका full form क्या होता है, option number longest chip carrier, option number b, leadless chip carrier, option number c, leadless chip carrier, option number d, large chip carrier, आपको इसका हो जाएगा, option number b, हो जाएगा, मतलब leadless chip carrier हो जाएगा, इसका आपको, 46 का B, आप देखते हम लोगा question number 47, देखते है, PGA refers to, आपको जो PG होता है, इसका full form क्या होता है, को जो बताना है, option number a, plastic grid array, option number b, pin grid array, option number c, pin greater array, और option number d, plastic greater array, आपको इसका हो जाएगा, option number b, हो जाएगा, मतलब pin grid array हो जाएगा, आप देखते हम लोगा question number 48, देखते हैं, देखते हैं, देखते हैं, देखते हम लोग, देखते हम लो, 49 देखते हैं, देखते हम लो, which logic is the fastest rate of all logic family, आपको इसने पूछ रहा है, कौन सा logic family है, मतलब का कौन सा logic है, जो एक आपका fast काम करता है logic family के अंदर, option number a, ttl, option number b, ecl, option number c, htl, option number d, dtl, इसका आपको जगान, ecl हो जाएगा, आपको जो इसल होता है, वो आपको logic family में साफचे fast काम करता है, आप देखते हम लो, question number 50, देखते हैं, the full form of moss, आपका जो moss होता है, इसका full form क्या होता है, option number a, metal oxide semiconductor, option number b, metal oxygen semiconductor, option number c, metallic oxide semiconductor, option number d, metallic oxygen semiconductor, इसका आपको जाएगा, option number a, metal oxide semiconductor, लेकिन आपको पुछ देखते हम लो, question number 51, आपको देखते हम लो, 1s complement can be easily obtained by using, हम लोग 1s complement किसके help से आसानी से obtain कर सकते हैं, option number a, comparator, option number b, inverter, option number c, adder, option number d, subtractor, आपको जो होता है, आपका inverter, इसका काम क्या है, 1 को 0 करना, और 0 करना, जो आपको cm 1s का काम है, तो आपको इसका हो जाएगा, option number b, अब देखते हम लो, question number 52, code is a symbolic representation of dash information, आपको जो code होता है, वो code होता है, एक symbolic repetition होता है, आपका किस तरह information का, option number a, continuous information, option number b, discrete information, option number c, analog of information, option number d, both continuous and discrete information, आपको जो code होता है, वो एक तरह होता है, discrete information होता है, आपको याद आखना है, अब जखते हम लो, question number 53, देखते हैं हम लो, d Morgan's theorem state death, आपको d Morgan's theorem होता है, यह आपका क्या कहता है, option number a, आपको जो a b inverse है, equal to a inverse plus b inverse, option number b, a plus b whole inverse equal to a inverse into b, option number c, a inverse plus b inverse equal to a dash b dash, option number d, a b, आपको inverse equal to a inverse plus b, इसका आपको option a हो जाएगा, मतलब क्या है, a b dash equal to a dash plus b dash, आपको d Morgan's theorem है, और आपको d Morgan's theorem आपको विजाम के लिए बहुत पूछता है, d Morgan's theorem क्या होता है, अब देखते हम लो, question number 54, the time required for a gate or inverter to change its state is called, आपको जो time लगता है, किसी भी gate का, किसी भी gate or inverter का, अपना state change करने के लिए, इस ट्रेज चेंज करना मतलब कर अगर वो 0 हो जाना, और 1 हो जाना, उसका हम लोग उस time को कहा गाते है, option number a rise time, option number b decay time, option number c propagation time, option number d charging time, इसका आपको जाना, option number c propagation time, मतलब जो time लगता है आपको एक gate to inverter को अपना state change करने के लिए, उसका हम लोग कहते है, propagation time कहते है, अब देखते हम लोग आज का question number 55, देखते है, the node gate or put will be high, if two the inputs are, आपको node gate होता है, आप देखे, पहले देखता है, आपको node gate, आपको node gate में input high काव होता है, जब आपको 1 रहेगा और 1 रहेगा, तो आपको node gate को लटा हो जाएगा, जो आपको node gate का, मतलब कि है, अगर आपको node gate 1, 1 रहेगा, आपको node 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, इसका आपको जोग ऑप्शन नम्बर जोड़ो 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 यह option number D, hexadecimal, आपको decimal होता है, वो लेता है आपका 10 number, अगर binary लेता है आपका 2 number, आपका octet लेता है आपका 8 number, आपका hexadecimal होता है, वो लेता है आपको 16, किना लेता है आपको लेता है, वो लेता है आपको 16, आप देखते हैं, आपको question number 57 देखते हैं, the register is a type of, आपका register क्या ह ह буог झो होता है क्यों आपका आगए अगर आपको संढ़ेट है जिसका आपको करते है आपके प्रिवेस इंपूट पर आपके पॉट समझे आपकोके इंपूट हो तो उस तरह हें हम संदियों कहते हैं हम लोग का कहते हैं हम पुजसी हम एप 5 years? The universal gate is आपका इन 4 में después नौनुवर्सल गेट कौन دस्का होता है पहला व्ली जाने कि उनिय्वर्सल गेट होता कि है ऐसा गेट जिसके यिप्प से आप सारे के सारे गेट क बना सकते हैं उस गेट कह दो कहाँ थे उनिवर्सल गेट तो इसमें से कॉन से gate है कि जिसकी हिल्फ से हम चारों gate बना सकते हैं option number a not gate, option number b or gate, option number c and gate, option number d nand gate अब जार रखने हैं आपको होता है nand gate और not gate नदे हैं फोल्फ होता है और आपको अपको आपको नंड लिखा है तो आप को नंदे मानना है अब लेखते हैं में question number आज का 59 गार देखते हैं a full subtractive circuit requires dash आपको जो होता है full subtractive circuit होता है वह आपको क्या require करता है option number a to input and two output option number b two input and three output option no Religion option number d three input and a two output. आपको होता है full subtractor आफुल आपका Data解र है वो आपको लेगा three input लेगा और आपको two output देगा इसका आपको ऐचान पर option no burning day प्रोट चाहे बातल है जोर्द सब्रक्टर है चाहे योर नेजर दोनों आपको एक अन Linked युटर नवर्ट लेता है ठीक है अब जगते है आज के last question एई decoder converse आपकों होता है decoder वो क्या करता है वो काम किया है option number a non-code information into code information option number b code information into non-code information option number c high to low option number d low to high इसका आपको जाए option number b मतलब क्या आपको एसा information जो क्या आपको code में लिखा हुए तो उसको decode क्या करता है उसको code तोड़के आपको non code में लिया आता है इसका हो जाएगा option भी हो जाएगा आज का video खतम करते हैं हम लोग अगर आप वीडियो पसंद है तो उसको like करें अगर आप चाले पर नहीं तो subscribe करें उसके लावा आप जाके telegram गोप मेने जोन कर लें thank you very मुच